तो कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई जो और अच्छे से कर रहे होंगे। आपकी एग्ज़ाम जो है वो फाइनली एकदम लास्ट तक आ चुका है। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ उन सारे स्टूडेंट के बारे में जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं छः तारीख को, ठीक है। आप सभी का एग्ज़ाम यानी अगले दिन मंडे से स्टार्ट है, तो आप लोग क्या-क्या लेकर जाओगे, किस तरह से एग्ज़ाम दोगे, साथ ही साथ आप किस तरह से अपनी कॉपी को अच्छे से लिखोगे। जैसे कि अगर आप अच्छे से नहीं लिखोगे तो आपके नंबर्स जो है वहाँ पे कटते हैं, तो आप किस तरह से अच्छे से पास हो सकते हो, अच्छे मार्क्स ले आ सकते हो, ये सारी बात इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं, ठीक है। किसी भी स्टूडेंट का कोई भी प्रॉब्लम अगर बचता है तो कमेंट करके बता सकता है, मैं उसको रिप्लाई कर दूंगा। ओके, पहला हमारा क्वेश्चन ये होने वाला है कि आप क्या-क्या लेकर जाओगे। सबसे पहले सभी स्टूडेंट का दिमाग में यही होता है कि मैं एग्जाम देने जा रहा हूँ तो क्या-क्या लेकर जाऊँगा। तो मैं आज सबसे पहले बताने वाला हूँ कि क्या-क्या लेकर जाएंगे, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट जब एग्जाम देने चले जाते हैं तो उनके दिमाग में याद आता है कि यार ये तो हमने लेकर आए ही नहीं। जब वहाँ किसी और स्टूडेंट का देखते हैं तो, तो उसमें आपका जो है टाइम चला जाता है, बिकॉज जब टाइम स्टार्ट हो जाता है आपका एग्जाम के लिए तो वो चलता ही चलता चला जाता है और आपका जो ढाई घंटा या दो घंटा मिलता है वो ख़त्म हो जाता है। तो उसी में सारा चीज़ आपको करने होते हैं, इसलिए आपको पहले से तैयार रहना है। आपको सबसे पहले कि पेन लेकर जाना है। पेन किस तरह से होनी चाहिए, तो डॉट पेन में आप ब्लू या फिर ब्लैक दोनों में से या तो ब्लैक ले लीजिए या तो फिर ब्लू, मतलब दोनों आपको लेने हैं, ब्लैक एंड ब्लू लेने हैं। ब्लैक जो है वो दो पीस रखेंगे अपने पास और ब्लू जो है दो से तीन पीस रखेंगे। क्यों? क्योंकि ये जैसे कि क्या बोलते हैं, कभी-कभी क्या होता है काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो ज़्यादा लिखते हैं तो उनका ख़त्म हो जाता है, तो किसी से मांगने की ज़रूरत ना पड़े। और एक आध और एडवांस लेकर जाते हो तो ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि नहीं ले जा ले पाते, मतलब लेकर जा पाते, तो उनको हेल्प भी कर सकते हो, ठीक है। तो पर्पज़ ये रहेगा कि मुझे कमी ना हो। दूसरा, पेंसिल लेकर जाना, पेंसिल एक में काम हो जाएगा। इसके साथ जो है कटर रबड़ जो लेकर जाना है वो लेकर जा सकते हो। और तीसरा स्केच, काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये रहता है कि यार स्केच भी लेकर जाना है, तो स्केच अगर आपको एक लेकर जाना है तो ठीक है, या तो आप ब्लैक लेकर चले जाओ या तो ब्लू लेकर चले जाओ। इसका इस्तेमाल सिर्फ एक चीज़ों के लिए करोगे जब आपको प्रश्न लिखने होंगे, ऊपर साइड में जब आपको प्रश्न लिखने होंगे तब आप स्केच का यूज करोगे, बाकी बात बीच में कहीं पे भी यूज नहीं करोगे, ठीक है। या आप ब्लैक ले लो या फिर ब्लू ले लो। दूसरा कि जितने प्रकार के इंची होते हैं वो सारे के सारे लेने की ज़रूरत नहीं है, जिस दिन ड्राइंग है उस दिन लेकर जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट नॉर्मल जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं सब में एक बड़ा सा जो इंची आता है, ठीक है, जितने भी सेंटीमीटर का होगा देख लेना, तो वो आप बड़ा वाला लेकर चले जाना, दस पंद्रह रुपए के मिलेंगे, जिससे कि आपका सारा का सारा जिसमें लाइन खींचना होता है, ठीक है, तो आप अच्छे से लाइन खींच सको। अब आपको देखो एडमिट कार्ड लेकर जाना है सबसे पहले कि एडमिट कार्ड आप लोग भूलना मत, एडमिट कार्ड लेकर जाना है। उसके साथ आप आधार कार्ड लेकर जाते हो तो और अच्छा है, ठीक है, तो आधार कार्ड भी अपना पकड़ लेना। फोटो के लिए भी बोलते हैं, लेकिन इसमें आपकी ऑप्शनल है, अगर आप फोटो लेकर जाना चाहते हो तो जाओ, नहीं लेकर जाना चाहते तो मत लेकर जाओ। एक होता है घड़ी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका रोल एग्जाम में देता है। तो एक साधारण सौ डेढ़ सौ का जो है घड़ी लेकर जाना, इससे क्या होगा कि अगर आपके पास टाइम कम रहेगा तो अपनी स्पीड को बढ़ा सकते हो एग्जाम टाइम, ठीक है। तो अगर अपनी एग्जाम की स्पीड को अच्छे से बढ़ाने हैं तो आप घड़ी लेकर हंड्रेड परसेंट जाना, इससे आपकी टाइम की बचत होगी। आप देख पाओगे कि मैं एक क्वेश्चन कितने टाइम में कर ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि एक टारगेट लेकर नहीं चलोगे तो सारा का सारा क्वेश्चन जो है सॉल्व नहीं कर पाओगे, और सारा का सारा क्वेश्चन यदि सॉल्व नहीं कर पाओगे तो आपके अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे, ठीक है। तो आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, याद रखना कि कोई भी क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप टारगेट बनाओ और टाइम को देखो कि कितना हमें टाइम मिला है और उस टाइम में एक क्वेश्चन पे हम कितना टाइम देंगे, ये टारगेट बनाओगे तब जाके आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है वो कवर हो जाएगा। उसमें आपको सोचने की भी टाइम मिलेगी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कभी-कभी क्या होता है कि एक क्वेश्चन जो है वो दो बार पूछ दिया जाता है, कहने का तरीका अलग होता है, तो उसे भी आप लोग अपने एग्जाम के अंदर देख लो। एग्जाम कैसे दें जिससे कि 50 में 50 आपके आए, इसका टारगेट सुनो। सबसे पहले ध्यान में रखना कि पेपर जब आपको मिले तो पूरा का पूरा पेपर जो है वो पढ़ लो, अच्छे से पूरा पढ़ लो। इसके बाद फिर आपको जो लगता हो कि ये सबसे अच्छा मुझे आ रहा है, इसका आंसर मैं सबसे अच्छा दे सकता हूँ, तो वहाँ से स्टार्ट करो। ऐसा नहीं है कि आप पहले से स्टार्ट करोगे फिर दूसरा करोगे तीसरा करोगे, इस तरह से ज़रूरी नहीं है। जो सबसे आपको अच्छा लगता हो कि नहीं ये मुझे, मुझे पूरा का पूरा आता है, तो आप वहाँ से स्टार्ट करो, आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। एक चीज़ और कि कॉपी कैसे लिखना है, काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये रहता है कि हम कॉपी जो है किस तरह से लिख सकते हैं, तो मैं कॉपी कैसे लिखेंगे वो बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। सबसे पहले कि आपको ऊपर में अपना प्रश्न उत्तर डालना है, ठीक है, प्रश्न उत्तर यहाँ पे डालना है, जैसे कि हमने डाल दिए वन। इसके बाद फिर आपका कौन सा क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है, उसका हेडिंग डालो। जैसे कि हमें पूछा गया है कंप्यूटर के बारे में, तो हम यहाँ पे डालेंगे कंप्यूटर इंट्रोडक्शन। यहाँ पे कंप्यूटर इंट्रोडक्शन हमने डाले। इसके बाद फिर हम यहाँ पे आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। अब ये आंसर जो है हमारे एक दो पेज में होने चाहिए, एक पेज कम से कम होना चाहिए इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो मैं इतना ही दे दे रहा हूँ अभी कि ये हमारा एक पेज कंप्लीट हो गया। इसके बाद फिर ये पूरा का पूरा जो है आपको कंप्यूटर इंट्रोडक्शन लिखने हैं। इसके बाद फिर जब जाएंगे आगे तो उसके अगर कुछ प्रिंसिपल होंगे तो प्रिंसिपल लिखेंगे, ठीक है, पॉइंट करके।
और यदि अगर उसके वर्क होंगे कि कहाँ कहाँ ये वर्क कार्य करता है तो वो लिखेंगे, कंप्यूटर के वर्क लिखेंगे, उसके सिद्धांत लिखेंगे। कंप्यूटर की पीढ़ियाँ अगर आपको पता है तो वो लिख सकते हैं, एडवांटेज लिख सकते हैं, ठीक है, डिसएडवांटेज लिख सकते हैं। तो इसमें एक और चीज़ रहता है कि कितने टिप्स आपको लिखने हैं। देखो इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा आप चार पेज तक लिखिएगा, क्योंकि आपके पास टाइम नहीं मिलेगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप चार पेज तक लिख सकते हैं, ठीक है, और कम से कम तीन पेज से कम मत करना, ठीक है। पहला क्वेश्चन एंड दूसरा क्वेश्चन ये ध्यान में रखना कि आप चार से पाँच पेज लिखने की कोशिश करना, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की कोशिश करना, कोई भी क्वेश्चन हो, राइट। तो इससे आप लोगों को क्या होगा कि आप लोग अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन्स कर सकते हो अपने। और सबसे पहले जो अच्छा क्वेश्चन होगा वही करना, क्योंकि अगर उसका जो एग्जामिनर होते हैं उनका दिमाग फिर दिए मतलब फिर गया तो समझो कि तुम्हारा गया, ठीक है। तो अच्छे से एग्जाम देना जिस तरह से हमने बताया। एक चीज़ और कि जो आप यहाँ पे देख रहे थे कि ये प्रश्न नंबर वन है, तो प्रश्न नंबर वन जब आपका ये कंप्लीट हो जाता है तो आप जब दूसरे पेज पे जाओगे तो वहाँ पे प्रश्न नंबर टू डालना, ठीक है, प्रश्न उत्तर टू डालना, बीच में कहीं डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जैसे कि अगला पेज ये हमारा है तो हम यहाँ पे प्रश्न उत्तर दो डालेंगे ऊपर में, सबसे ऊपर में, जिससे कि जो एग्जामिनर है उसको ये नजर पड़े कि ये दूसरा क्वेश्चन का आंसर है और वो हमें नंबर दे। ऐसा ना हो कि आप इसको बीच में कहीं पे लिख दिए हैं, जैसे कि यहाँ पे हम प्रश्न उत्तर तीसरा लिख दिए, उसको दिखा ही नहीं, उसको लगा कि इसी का आंसर है और ये आपको इसका क्वेश्चन का आंसर का मतलब जिस नंबर जो होता है वो आपको ना दे, तो ऐसा नहीं है। एक एक पेज पे सबसे ऊपर लिखना है, ऊपर के जो पेज होते हैं उसमें लिखना है। तो आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे कि एग्जाम कैसे देना है, अच्छे से मार्क कैसे लगना है, राइटिंग पे ध्यान देना है, थोड़ा दूर दूर लिखना है, ज़्यादा दूर लिखने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा दूर दूर लिखना है, काम बन जाएगा, ठीक है। तो आपका एग्जाम कैसे देना है, कॉपी कैसे लिखना है, ये भी समझ में आ गया। क्वेश्चन आंसर जो है कहाँ से कितना लिखे हैं तो वो भी हमने आप सभी को यहाँ पे बता दिया है कि आपको कहाँ से और कितना लिखना है। जैसे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार पेज हमने बता ही दिए हैं कि आपको तीन से चार पेज लिखने हैं एक क्वेश्चन का, अगर पाँच नंबर का वो है तो, ठीक है। अगर वो पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो आपको तीन से चार पेज लिखने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार पेज यही लिखने हैं। एक क्वेश्चन के कितने हेडलाइन बनाए, एक एक यही आता है जो अभी हेडलाइन हम बता रहे थे, जैसे कि इंट्रोडक्शन हो गया, एडवांटेज हो गया, डिसएडवांटेज हो गया, प्रिंसिपल हो गया, वर्क्स हो गए, तो कितने बना सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप पाँच से सात हेडलाइन बना सकते हैं, ठीक है। पाँच से सात हेडलाइन में सारा का सारा आंसर आप लिख दोगे, इससे ज़्यादा बनाने की जरूरत नहीं है, आपके पाँच मार्क्स हैं तो, ठीक है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये रहता है कि पास कैसे हो, क्योंकि इससे रिलेटेड काफ़ी सारे स्टूडेंट डाउट में रहते हैं, बिकॉज उन लोग साल भर नहीं पढ़े होते, तो कैसे पास हो। पास होने का एक सबसे अच्छा उपाय है कि जितने भी आपके क्वेश्चन दिए हैं, जितने भी आपका क्वेश्चन दिए गए हैं, टोटल के टोटल क्वेश्चन आप टच करोगे। कहने का मतलब है कि जितने भी क्वेश्चन हैं टोटल क्वेश्चन आप लिखोगे, कुछ भी लिखो लेकिन लिखो, कुछ भी मतलब ऐसा नहीं लिखो, उससे मिलता जुलता लिखो। जो भी आपको आंसर नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप दो से तीन पेज लिखो। अगर लिखे रहोगे तब भी कुछ मिलेगा। सत्रह नंबर लाना पचास में कोई बड़ी बात नहीं है, आसानी से ले आ सकते हो, क्योंकि उसमें चौंतीस पेज होते हैं, ठीक है, चौंतीस पेज होते हैं। अगर तुमको हाफ हाफ भी मिलेगा तब भी मिल जाएगा। तो कम से कम आप भरने की कोशिश करना, सारा का सारा दस क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो दस क्वेश्चन में दसों क्वेश्चन टच करना, ऐसा नहीं कि छोड़ दोगे, छोड़ दोगे तो वो डायरेक्ट पूरा का पूरा नंबर कट जाता है, नहीं छोड़े रहोगे तो किसी न किसी तरह से आप पास हो ही जाओगे। तो उन स्टूडेंट के लिए है जो साल भर नहीं पढ़ते हैं, केवल एक दिन एग्जाम से पहले पढ़ते हैं। दूसरी बात कि आप सभी का एग्जाम से एक दिन पहले, ठीक है, एग्जाम से एक दिन पहले सभी स्टूडेंट का क्लास चलेगी, जिन भी सब्जेक्ट का होगा। तो चैनल पे जितने लोग आते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपना जो है जिस दिन एग्जाम होगा उससे एक दिन पहले अपनी क्लास लेकर और एग्जाम देने जाए, क्योंकि उस दिन इंपॉर्टेंट के साथ साथ आपको क्लास भी अच्छे से ली जाती है और वही क्वेश्चन आता भी है, ठीक है। तो ये था कि आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अपने दोस्तों के पास ये वीडियो ज़रूर से शेयर करना। आपका एग्जाम छः से है, काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये रहता है कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है तो वो हम टेलीग्राम पे दे दें। उसके बाद नोट्स जो है वो वेबसाइट पे है, जो कि डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक भी हमने प्रोवाइड करा दिया है। वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पे जो भी स्टूडेंट के नोट्स चाहिए उनके लिए वेबसाइट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। यहाँ पे जैसे ही वेबसाइट को क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो लिखा गया है hello everyone, notes will be available on this website for exam by Rk Study, ठीक है। तो नीचे आओगे तो जिन भी स्टूडेंट का जो भी सब्जेक्ट के होंगे यहाँ से परचेज कर सकते हैं। IT law, internet of web technology यानी I W T, digital electronic, इसी के तरह से data structure using C, fifth semester के यहाँ पे पूरा का पूरा जो है नोट्स अवेलेबल है, तो आप लोग क्लिक करके ले सकते हो, ठीक है। सभी की कीमत बहुत ही कम है, बीस रुपये है, किसी के पंद्रह रुपये हैं, तो आप लोग देख लेना जिसका जैसा होगा आप लोग ले सकते हो, ठीक है। तो ये वेबसाइट थी, हमने दिखा दिए हैं और एग्जाम में सारे टिप्स हमने बता दिए, क्या लेकर जाने हैं क्या लेकर नहीं जाने हैं। और कोई प्रॉब्लम होगी तो ज़रा बता देना। आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए till then keep learning and keep exploring.